Hello students, integration series में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग इस वाले इंटीग्रेशन प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। हालांकि ये वाला इंटीग्रेशन क्वेश्चन मैंने आपको पिछले वीडियो में होमवर्क दिया था, तो जिन लोगों ने ट्राई किया है। हेलो स्टूडेंट्स, इंटीग्रेशन सीरीज़ में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये क्वेश्चन मैंने पिछले वीडियो में होमवर्क दिया था, तो जिन लोगों से ये सॉल्व नहीं हो पाया है वो वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। जिन लोगों ने इस क्वेश्चन को ट्राई नहीं किया है तो एक बार वीडियो पॉज करिए और ख़ुद से ट्राई करने की कोशिश ज़रूर करिए, तभी आपको इंटीग्रेशन में मज़ा आएगा। तो चलिए इस इंटीग्रेशन क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो देखिए ऊपर x क्यूब है, नीचे x प्लस टू का पावर फोर है। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ये जो नीचे x प्लस टू है ना, इसको t सपोज कर लेंगे। x प्लस टू को क्या सपोज कर लेंगे, t सपोज कर लेंगे। तो मैंने बताया था जब ये सपोज करते हैं फिर डिफ्रेंशिएट भी करना पड़ता है। तो x का डिफ्रेंशिएशन dx हो जाएगा, टू का ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि कांस्टेंट है, t का dt हो जाएगा। ठीक है, तो हो जाएगा इंटीग्रेशन। आ, उससे पहले क्योंकि हम लोग x प्लस टू को t मान रहे हैं, तो अगर इस टू को उधर भेज दिया जाए तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x की वैल्यू हो जाएगी t माइनस टू। सही बात है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो हम लोग इस x के जगह t माइनस टू रखेंगे, तो यह जाएगा t माइनस टू का whole cube divided by x plus two के जगह t रख देंगे, तो यह जाएगा t का पावर फोर। ठीक है, और यहाँ जाएगा dt, क्योंकि हमारा आया था dx बराबर dt, क्योंकि dx के जगह हम लोगों ने dt रख दिया है। तो t माइनस टू का होल क्यूब तो आप ओपन कर ही लेंगे, इतने बड़े तो हो ही गए हैं। ठीक है, तो t माइनस टू का होल क्यूब हो क्या होगा, t cube minus eight minus six t square plus twelve t, ठीक है, होल डिवाइडेड बाई टी का पावर फोर और यहाँ पे डी टी। अब सेपरेट कर देंगे तो मतलब क्या हो जाएगा, टी क्यूब बाई टी का पावर फोर हो जाएगा, माइनस एट बाई टी का पावर फोर हो जाएगा, minus six t square by t का पावर फोर हो जाएगा, plus twelve t by t का पावर फोर हो जाएगा और यहाँ पे डी टी आ जाएगा। ठीक है, तो हो जाएगा one by t minus eight by t का power four minus six by t का square plus twelve by t का क्यूब डी टी। ठीक है, तो इसे हम लोग लिख सकते हैं कुछ इस तरह से, वन बाई टी को वन बाई टी ही रहने देंगे, माइनस एट टी का पावर फोर है, तो इसे लिखेंगे हम लोग एट टी का power minus four minus सिक्स बाई टी स्क्वायर है तो इसे हम लोग लिखेंगे सिक्स टी का power minus two plus twelve t का power minus three d t, ठीक है। तो वन बाई टी का लॉग टी होता है, ठीक है, माइनस एट टी के पावर माइनस फोर है, इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, माइनस फोर में वन जोड़ेंगे और उसी से डिवाइड भी कर देंगे, है ना। माइनस सिक्स टी स्क्वायर का क्या होगा, माइनस सिक्स टी का पावर माइनस टू में प्लस वन करेंगे और नीचे भी माइनस टू प्लस वन करेंगे। ट्वेल्व टी माइनस थ्री है तो ट्वेल्व टी का power minus three plus one divided by minus three plus one हो जाएगा, तो ये जाएगा log t, log t minus eight t का power minus three divided by minus three plus minus six होगा, प्लस नहीं, माइनस सिक्स टी का power minus one divided by minus one plus twelve t का power minus two divided by minus two. तो ये माइनस ये माइनस मिलके प्लस हो जाएगा, तो ये जाएगा log t plus eight by three t का क्यूब माइनस में माइनस प्लस हो जाएगा, क्योंकि ये माइनस ये माइनस मिलके प्लस सिक्स टी का पावर माइनस वन, ये माइनस ये प्लस मिलके माइनस हो जाएंगे, तो ये जाएगा सिक्स, क्योंकि ये टू से ट्वेल्व को सिक्स बार में कट कर देगा, तो सिक्स टी का पावर माइनस टू। अब क्योंकि टी की वैल्यू जो थी वो एक्स प्लस टू थी, तो हम लोग टी की जगह एक्स प्लस टू वापस रख देंगे, तो जाएगा लॉग एक्स प्लस टू, ठीक है, plus eight by three x plus two का power minus three plus six x plus two का power minus one minus six x plus two का power minus two plus c लगा देंगे तो हमारा आंसर कंप्लीट हो जाएगा। तो कुछ नहीं मैंने किया है, इस चीज़ को टी माना है, ठीक है, और सॉल्व कर लिया है इंटीग्रेशन को। प्रोसेस उसके पीछे ये है, यहाँ पे मैंने सेपरेट किया है, ठीक है। जो लोग मेरे लेक्चर शुरू से देख रहे हैं उनको समझ में आ रहा होगा कि सेपरेट करना मतलब क्या होता है, ठीक है। तो वीडियो आपको अगर समझ में आया है तो वीडियो छोड़ के जाएगा नहीं, क्योंकि अब आपके सामने एक और क्वेश्चन आने जा रहा है। क्वेश्चन है इंटीग्रेट करना है आपको इस फंक्शन को, ठीक है। तो वीडियो पॉज करके ट्राई करिए, अगले वीडियो में मैं इसका सोल्यूशन बताऊंगा। तब तक के लिए गुड बाय।